नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से SAURABH SELECTIVE CLASSES में। तो साथियों, आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि SSC GD की 2024 की जो पद है, 26,000 पदों पर वैकेंसी रिलीज कर दी गई है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम सारी डिटेल समझेंगे, जिसमें हम डेट, कब तक आवेदन किए जाएंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपका जो फिजिकल अपीयरेंस रहेगा, इन सारी बातों पर हम इस वीडियो पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए देरी न करते हुए सारी बातों को हम शुरुआत करते हैं और फुल डिटेल से हम इस नोटिफिकेशन को समझते हैं। तो अगर हम देखें पहला, तो इसमें आपका जो सबमिशन ऑनलाइन एप्लीकेशन है आपका 24 तारीख से स्टार्ट हो चुका है और ये कब तक चलेगा, 31 दिसंबर अर्थात लास्ट दिसंबर तक आपके ये फॉर्म फिल किए जाएंगे। और इसकी जो लास्ट डेट है रात को 11 बजे तक रखी गई है 31 दिसंबर को। तो उसके पहले आप सभी अपने फॉर्म ज़रूर सबमिट कर दें। और जो ऑनलाइन पेमेंट की लास्ट डेट रखी गई है वो 1 जनवरी 2024 रखी गई है रात 11 पर। पर इस पे मेरा सजेशन ये रहेगा कि यहाँ तक मत जाइए, उसके पहले ही आप 31 तक अपने फॉर्म सबमिट कर दीजिए, ठीक है। और इसमें आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन के लिए डेट दी गई है 4 जनवरी से 6 जनवरी तक आपकी करेक्शन के लिए डेट दी गई है। और आपका जो पहला स्के-, स्केड्यूल दिया है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का, वो फरवरी मार्च 2024 में इसे रखा गया है। तो ये रही आपकी बेसिक डिटेल कि चौबीस जनवरी, चौबीस नवंबर से आपके फॉर्म भरना चालू हो रहे हैं, 31 दिसंबर तक भरे जाएंगे रात को 11 बजे तक। अब आगे की अगर बात की जाए तो इसमें जो, अ, वैकेंसीज कितनी आई हैं, तो सबसे पहले तो आप देख लीजिए इसका जो पे स्केल होता है, पे लेवल होता है त-, 3 का 21,700 से 69,100 रुपये तक का इसका पे स्केल रखा गया है। और इसकी जो वैकेंसीज हैं वो टोटल कितनी है, 26,146 पदों पर वैकेंसी है। अब इसमें इन्होंने दो पा-, पार्ट में डिवाइड किया गया है, मेल की वैकेंसी अलग है और फीमेल की वैकेंसीज अलग है। तो मेल की अगर आप देखेंगे तो टोटल 23,347 वैकेंसीज आए और टोटल अगर आप फीमेल की भी मिलाएंगे तो लगभग तीन साढ़े तीन हज़ार वैकेंसीज किसकी हैं, फीमेल की हैं। और टोटल मिला के आपकी होती हैं 26,146 वैकेंसी, जिसमें अगर मेल की आप देखेंगे एससी की 3,334 वैकेंसी, एसटी की 2,354, ओबीसी की 4,776, ईडब्ल्यूएस की 3,257 और अनरिजर्व्ड की 9,626 वैकेंसी है। टोटल मिला के यहाँ पे 23,347 मेल के लिए वैकेंसीज निकाली गई। वहीं फीमेल के लिए एससी के लिए 408, एसटी के लिए 248, ओबीसी के लिए 584, ईडब्ल्यूएस के लिए 376, अनरिजर्व के लिए 1183 और टोटल मिला के 2799 पद हैं। और इन दोनों का ग्रैंड टोटल होता है 26,146। तो टोटल 26,000 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है 2024 के लिए।
आगे बढ़े हम, आगे देखें तो यहाँ पे अगर आप देखिए एज लिमिट की बात करें, कितने एज तक के लोग इस फॉर्म को फिट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 18 से 23 साल के उम्र के जो व्यक्ति हैं वो इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। और ये कब कब तक के हैं, एक एक चौबीस तक की जिनकी डेट ऑफ बर्थ ये मानी गई है। और candidate should not have been born earlier than earlier than दो एक दो हज़ार एक और ये कहाँ दो हज़ार छः, अर्थात दो आप दो जनवरी 2001 के पहले आपका जन्म ना हुआ हो और एक एक दो हज़ार छः मतलब एक जनवरी 2006 के बाद आपका जन्म ना हुआ हो, अगर इस कैटेगरी में आप आते हैं तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें अगर एज रिलैक्सेशन की बात की जाए तो आप यहाँ पे स्क्रीन में दे सकते हैं S C S T O B C ex serviceman, जिसमें एस सी एस टी को पाँच साल का रिलैक्सेशन, ओ बी सी को तीन साल, एक्स सर्विसमैन को तीन साल। और इधर भी आप कुछ चीज़ों को आप देख सकते हैं जिसमें आपका डिपेंडेंट विक्टिम है जो 1980 राइट्स में हुए थे गुजरात में, और इस तरह से कई रिलैक्सेशन दिए गए हैं। तो ये आप नज़र मार लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़े हम अगर तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है इस फॉर्म को भरने की, तो आपका जो है आप कम से कम मैट्रिकुलेशन टेंथ एग्जामिनेशन आपका पास होना चाहिए। किस डेट पे, एक एक दो हज़ार चौबीस के पहले, अर्थात आपका एक जनवरी 2024 के पहले आपका टेंथ का एग्ज़ाम आप पास आउट होना चाहिए। मोस्टली लगभग आप सभी पास आउट होंगे, तो इस फॉर्म को आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें अगर हम तो इसमें आपको इंसेंटिव मार्क्स कैसे मिलेंगे जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे। अगर आप एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर हैं, जिसमें आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है, तो आपको पाँच परसेंट मैक्सिमम मार्क्स में आपको बोनस मार्क दिए जाएंगे। वहीं पे अगर एनसीसी का बी सर्टिफिकेट है आपके पास तो तीन परसेंट मैक्सिमम मार्क्स आपको बोनस के रूप में दिए जाएंगे। और एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो दो परसेंट मार्क्स आपको बोनस के तौर पर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये केवल एनसीसी कैंडिडेट होल्डर्स के लिए ही इंसेंटिव मार्क्स दिया जा रहा है। अगर आप नेक्स्ट देखें, अब आपका एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो इस एग्जामिनेशन में किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, तो ये देखिए कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, सीबीई बोलते हैं जिसे हम, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। इसमें आपके कितने ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा और 80 क्वेश्चंस आएंगे और हर क्वेश्चन कितने नंबर के होंगे, दो को नंबर का होगा। जिसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आपका पहला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, अर्थात रीजनिंग से आपके 20 क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स के, जैसे 2 मार्क्स से एक कैरी करता है एक क्वेश्चन, तो आपके कितने हो गए 40 मार्क्स के आपका यहाँ पे रीजनिंग आएगा 20 क्वेश्चंस। वहीं अगर पार्ट बी की बात करें तो जनरल नॉलेज अर्थात जीके, जीके आएगा आपका 20 क्वेश्चन।
जीके में बहुत कुछ आता है जिसमें जनरल अवेयरनेस भी शामिल होता है, general knowledge and general awareness. और ये कितने का है, 40 मार्क्स का। फिर आता है मैथ, मैथमेटिक्स आएगा, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, ये भी 20 क्वेश्चंस आएंगे 40 नंबर के। वहीं अगर आपका पार्ट डी देखें, इंग्लिश या हिंदी, अर्थात आप ये इंग्लिश चुने हैं तो आपके एग्जाम में इंग्लिश आएगा, आपने हिंदी फॉर्म भरते समय चुना है तो आपके एग्जाम में हिंदी आएगा। अर्थात आपके 20 क्वेश्चन इंग्लिश या हिंदी में से यहाँ पे आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। टोटल मिला के आपके कितना हुआ, 40, 40, 80, 40, आपका 120, 160 मार्क्स के आपका क्या होगा, टोटल मिला के आपका एग्जाम होगा। और ये इसमें केवल सी बी टी वन ही होगा डायरेक्ट, इसके बाद आपका फिजिकल, फिजिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इसमें आपको केवल एक घंटे का टाइम मिलेगा और टोटल मिला के आपके 80 क्वेश्चंस आएंगे, एक घंटे में आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। नेक्स्ट अगर पार्ट देखें तो इसमें आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा, जिसके मैं कुछ आपको बता देता हूँ एफिशिएंट, जिसमें आपका मेल के लिए एक रनिंग होगी जिसमें 5 किलोमीटर 24 मिनट में दौड़ना है और 1.6 किलोमीटर 7 मिनट में दौड़ना है। वहीं अगर फीमेल की बात करूं तो 1.6 किलोमीटर, अ, आ, 8.5 मिनट में दौड़ना है, वहीं 800 मीटर 5 मिनट में दौड़ना है। और ये कैंडिडेट देखिए रिमार्क भी दिया गया कि candidate other than those belonging Ladakh region, Ladakh region को छोड़कर इनके लिए ये एफिशिएंसी टेस्ट रखा जाएगा। वहीं अगर आगे बढ़ें तो इसमें हाइट मेजरमेंट भी रखा गया है, जिसमें आप देख सकते हैं मैक्सिमम मेल की हाइट क्या है 170 सेंटीमीटर और फीमेल की 157। रीजन वाइज भी अलग-अलग रखा गया है, जिसमें all candidate belongs to scheduled tribes ST के जो होंगे उनकी हाइट क्या रखी गई है एक सौ बासठ सेंटीमीटर और वहीं फीमेल्स की रखी गई है 150 सेंटीमीटर। वहीं अगर आप ईस्टर्न साइड से हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट से रिलेट करते हैं तो आपकी हाइट 157, 147, इसी तरीके से अलग-अलग क्षेत्र की अलग-अलग यहाँ पे डिफाइन की गई है। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप, अ, पर्टिकुलर रीजन से, अ, बिलोंग करते हैं। जैसे गोरखा टेरिटरीज का भी अलग हाइट मेजरमेंट दिया गया है, नॉर्थर्न ईस्टर्न में अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग दिया गया है, जम्मू कश्मीर रीजन्स का अलग दिया हुआ है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एलेबरेट किया गया है कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आपकी हाइट मेजर किस प्रकार से की जाएगी। अगर नेक्स्ट देखें आपका चेस्ट देखा जाएगा तो चेस्ट में अगर देखें 80 सेंटीमीटर, मिनिमम एक्सपेंशन कितना होगा 5 सेंटीमीटर। तो इसमें ऑल कैंडिडेट बिलोंग एसटी का भी दिया हुआ है 76 और 5 मिनिमम एक्सपेंशन। वहीं पे अगर कैंडिडेट को ये यहाँ पे आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर, असम, हिमाचल स्टेट, यूटीज, यहाँ पे अलग अलग बिलोंग जहाँ जहाँ के आप नॉर्थ ईस्ट के करते हैं तो अलग अलग एक्सपेंशन दिए गए हैं कि अनएक्सपेंड कितना होगा और मिनिमम एक्सपेंशन कितना होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए, ये पूरी डिटेल दी हुई है। वहीं अगर अगर वेट की बात की जाए तो आपके हाइट के अकॉर्डिंग जो पर मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग आपका वेट का मेजरमेंट किया जाएगा। आगे बढ़ें तो अगर आप देखें तो इसमें फॉलोइंग जो <clears throat> इसमें किस किस पोस्ट पे आप अप्लाई करेंगे तो देखिए बीएसएफ होता है, सीआईएसएफ होता है, सीआरपीएफ होता है, एसएसबी होता है, तिब्बतन आईटीबीपी होता है, असम राइफल होता है, एसएसएफ होता है। तो कुल one two three four five six seven seven category में आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। सेवन प्रेफरेंसेस दिए गए हैं फॉर्म फिलिंग में, जिसमें आपके लिए आप इस चीज़ों पे एलिजिबल हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपके ये SSC GD एग्जामिनेशन का फॉर्म है, जिसमें आप अपनी तैयारी चालू कर दीजिए, फॉर्म फिल कर दीजिए। आपके सामने SYLLABUS भी बता दिए गया है कि कौन-कौन सब्जेक्ट्स है, जैसे रीजनिंग, जीके, मैथ या इंग्लिश या हिंदी, इन सब में से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। 60 मिनट में 80 क्वेश्चंस आपको करना है और आपके पर क्वेश्चंस कितने कैरी करते हैं, 2 मार्क्स कैरी करते हैं। जब आप इसको क्वालिफाई करेंगे तब आप फिजिकल एफिशिएंसी, केवल एक सीबीटी होगा, उसके बाद डायरेक्ट आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें रनिंग है, उसके बाद आपका हाइट मेजरमेंट है, चेस्ट मेजरमेंट है, ये सारी चीज़ें मेजरमेंट आपकी की जाएंगी। उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन करके पोस्टिंग की जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से SSC GD का आपका नोटिफिकेशन है। बहुत बड़ी खुशखबरी है, पोस्ट भी बहुत ज़्यादा है 2024 में, और एसएससी बहुत ज़्यादा, SSC GD बहुत ज़्यादा तेज़ काम कर रहा है। तो पोस्टिंग बहुत इसी साल 2-4 महीने 5 महीने के अंतर्गत आपकी पोस्टिंग भी कर दी जाएगी। इसलिए मेहनत करिए और फरवरी मार्च में आपका एग्ज़ाम है और इससे इसको क्रैक करिए और सिलेक्शन लीजिए। तो चलिए जल्द ही हम इस तरह की हम वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जल्द ही हम इस तरह की नई वीडियो के साथ आपके साथ मिलेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद।